Hello students, welcome to the pnt coaching classes, learn easily and smartly. तो आज हम पढ़ने वाले हैं class 6 chapter 1 our number system की नेक्स्ट एक्सरसाइज, exercise 1.3 का पहला क्वेश्चन जिसमें बोला गया है round off to the nearest ten, यानी कि नियरेस्ट ten पे आपको राउंड ऑफ करना है। राउंड ऑफ और एस्टिमेट वही होता है वर्ड। ओके स्टूडेंट्स, तो वैसे तो आपने पिछले कई क्लासेस से पढ़ते हुए आ रहे हैं कि राउंड ऑफ या एस्टिमेट कैसे करते हैं, बट डोंट वरी, मैं आपको एकदम बेसिक से समझाऊंगा स्टूडेंट्स। चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन में हमको 82 को राउंड ऑफ करना है नियरेस्ट ten के लिए। ओके, तो अब इसके पहले मैं आपको एक चीज समझाना चाहूंगा स्टूडेंट्स कि यहाँ पे दो कॉन्सेप्ट होते हैं, एक होता है स्मॉल नंबर और एक होता है बिग नंबर। तो देखिए स्मॉल नंबर में क्या क्या आता है और बिग नंबर में क्या क्या आते हैं। ओके, स्मॉल में आता है 0 1 2 3 4 एंड बिग में आता है 5 6 7 8 एंड 9। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट क्या है कि जो 82 को हमको राउंड ऑफ करना है नियरेस्ट ten के लिए, तो पहले इस क्वेश्चन को लिख देते हैं। ओके, नंबर है हमारा 82। अब यहाँ पे नियरेस्ट ten है, 10, तो वंस टेंस, तो टेंस या टेंस से इधर जितने भी नंबर आते हैं उन सबको हम यहाँ पे कलेक्ट कर लेते हैं, ग्रुपिंग कर लेते हैं, क्योंकि हमको 10 से राउंड ऑफ करना है। ओके, अब यहां से क्या होता है, देखिए दो चीजें पॉसिबल है। इधर जो भी नंबर आपको मिला है उसको लिखेंगे और उसमें जितना भी यहाँ पे आया उसमें प्लस वन करेंगे, एट प्लस वन नाइन। देखिए पहले पूरा एक क्वेश्चन समझ लीजिए, फिर आपको चीजें और मैं रिवाइज कराऊंगा। ओके, तो देखिए यहाँ हो गया 8 और यहाँ पे 9। अब इसके बाद जितने भी नंबर है, यहाँ पे एक ही नंबर है, एक ही डिजिट है, आई मीन 2 है, एक डिजिट है, तो एक जीरो यहाँ पे लगाएंगे, एक जीरो यहाँ पे लगाएंगे। इतना क्लियर है। तो अब यहाँ पे देखिए या तो 80 इसका आंसर होगा या फिर 90 होगा। अभी चेक कैसे करते हैं कि जो जस्ट ये ग्रुपिंग के बाद वाला जो नंबर होता है, जो यहाँ पे ये 2 है, अब ये 2 कहाँ है, स्मॉल में आ रहा है कि बिग में आ रहा है? ये आ रहा है स्मॉल में, राइट। तो जो स्मॉल नंबर है यानी कि 80, वो हमारा सही आंसर होगा। एक बार मैं फिर से रिकेप करवा दूं। देखिए 82 था तो नियरेस्ट 10 पे हमको राउंड ऑफ करना था, तो वंस टेंस, टेंस से लेकर के जितने भी नंबर आते हैं उनकी ग्रुपिंग करते हैं, जो भी नंबर है उसको यहाँ पे लिखते हैं एंड उसमें प्लस वन करके नेक्स्ट नंबर यहाँ पे लिखते हैं। एंड यहाँ पे एक डिजिट था जस्ट ग्रुपिंग के बाद, इसलिए एक जीरो यहाँ पे और एक जीरो यहाँ पे। इनमें से सही आंसर कौन सा था उसको चेक करते हैं कि ग्रुपिंग के बाद वाला जो नंबर है 2 है, ये स्मॉल नंबर में आता है, इसलिए हमारा 80 जो है वो आंसर हो जाएगा। क्लियर है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अब यहाँ पे हमको 843 को राउंड ऑफ करना है नियरेस्ट 10 के लिए, तो चलिए नंबर लिखते हैं 843। तो वंस टेंस, टेंस से लेकर के जितने भी डिजिट हैं उनको ग्रुपिंग करेंगे। ओके, फिर यहाँ पे दो नंबर बनेंगे, ये हो जाएगा 84 एंड उसमें प्लस वन करने पे आ जाएगा 85।
अब यहाँ पे एक डिजिट है तो एक जीरो यहाँ पे, एक जीरो यहाँ पे। अब इन दोनों में से सही कौन सा है तो चेक करते हैं ग्रुपिंग के बाद वाला नंबर थ्री स्मॉल नंबर है, यानी कि 840 will be our answer. Clear है स्टूडेंट्स? चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर टू में बोला गया है round off to the nearest hundred. तो यहाँ पे हमको राउंड ऑफ करना है hundred प्लेस के लिए। तो चलिए देखते हैं, आपके लिए सबसे इंटरेस्टिंग चीज होगी स्टूडेंट्स। चलिए पहले क्वेश्चन लिखते हैं 78। अब यहाँ पे हमको 78 के लिए नियरेस्ट hundred पे राउंड ऑफ करना है। अब यहाँ पे वंस टेंस hundred प्लेस तो कुछ है ही नहीं, अब कैसे करेंगे? तो अब यहाँ पे कोई भी नंबर नहीं है स्टूडेंट्स, मतलब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे जीरो। तो यहाँ पे जो दो नंबर लेंगे ना हम, वो एक हो जाएगा जीरो एंड उसमें प्लस वन करेंगे तो आ जाएगा वन। उसके बाद में दो नंबर है, दो डिजिट आई मीन, तो दो जीरो यहाँ पे एंड दो जीरो यहाँ पे। ओके, अब इन दोनों में से कौन सा सही है, तो जस्ट उसके बाद वाला नंबर देखते हैं सेवन, ये है बिग नंबर, तो बिग नंबर यानी कि hundred will be our answer. तो इस टाइप से 78 का जो राउंड ऑफ होगा नियरेस्ट hundred पे वो हो जाएगा 100। क्लियर है? इस क्वेश्चन में बोला गया है 336 को राउंड ऑफ करना है नियरेस्ट hundred के लिए। तो चलिए नंबर लिखते हैं 336। अब नियरेस्ट hundred है तो वंस टेंस hundred, hundred से हम करेंगे इसकी ग्रुपिंग। दो नंबर लेंगे इससे, एक हो जाएगा ये थ्री और एक हो जाएगा उसमें प्लस वन करेंगे तो फोर। दो डिजिट है तो दो जीरो यहाँ पे, दो जीरो यहाँ पे। अब कौन सा सही है तो ग्रुपिंग के बाद नंबर देखते हैं, that is our three, three small number है तो three hundred will be our answer. इस क्वेश्चन में बोला गया है round off to the nearest thousand. यहाँ पे नियरेस्ट thousand के लिए आपको राउंड ऑफ करना है। यहाँ पे क्वेश्चन में 710 को राउंड ऑफ करने बोला है नियरेस्ट thousand के लिए। तो सबसे पहले क्वेश्चन लिखते हैं 710। अब देखिए हमको यहाँ पे राउंड ऑफ करना है नियरेस्ट thousand. इंटरेस्टिंग चीज यहाँ पे ये है कि यहाँ पे thousand तो है ही नहीं, ones tens hundred and thousand से ग्रुपिंग करते हैं हम लोग, तो thousand में कुछ भी नहीं तो यहाँ क्या हो जाएगा जीरो। तो दो नंबर मिल जाएंगे हमको। ओके, एक हो जाएगा जीरो एंड उसमें प्लस वन करेंगे तो वन। थ्री डिजिट है तो तीन जीरो यहाँ पे एंड तीन जीरो यहाँ पे। ग्रुपिंग के जस्ट बाद नंबर चेक करते हैं यहाँ पे कि कौन सा सही है। ओके, तो यहाँ पे सेवन जो है बिग नंबर है तो big number will be our answer. तो वन thousand जो है वो राउंड ऑफ होगा नियरेस्ट thousand किसके लिए, सेवन हंड्रेड ten के लिए। क्लियर है स्टूडेंट्स? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें बोला गया है eight thousand seven hundred two को हमको राउंड ऑफ करना है नियरेस्ट thousand के लिए। तो सबसे पहले क्वेश्चन लिखते हैं eight seven zero two nearest thousand के लिए हमको यहाँ पे राउंड ऑफ करना है, तो वंस टेंस hundred thousand से ग्रुपिंग करते हैं, दो नंबर मिलेंगे हमको।
एक है एट एंड इससे नेक्स्ट नंबर है नाइन, थ्री डिजिट है तो थ्री जीरो यहाँ पे, थ्री जीरो यहाँ पे। कौन सा सही है तो जब उसके बाद वाला नंबर चेक करते हैं, ये है सेवन, सेवन यानी कि big number, so our answer will be nine thousand. Clear है स्टूडेंट्स? चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इस क्वेश्चन में बोला गया है estimate each sum to the nearest ten. तो यहाँ पे आपको एस्टिमेट करना है कि वही राउंड ऑफ करना है स्टूडेंट्स। ईच सम, सम यानी कि प्लस कुछ करना है आपको यहाँ पे इस क्वेश्चन में, वो भी नियरेस्ट टेन के लिए। ओके, तो सबसे पहले दो चीजें हैं, आपको इन दोनों को नियरेस्ट टेन पे एस्टिमेट करना है। तो चलिए यहाँ पे रफ में कर लेते हैं कि जो एट्टी सेवन है उसमें अगर हम करते हैं तो क्या होगा। देखिए वन टेन से ये तो ये हो जाएगा एट, यहाँ पे नाइन, एक डिजिट है तो एक जीरो एक जीरो, इसके बाजू में सेवन जो है बिग नंबर है तो नाइन्टी हो जाएगा ये, और फोर्टीन को करते हैं तो हो जाएगा ये यहाँ पे वन टेंस। ओके, देन दो डिजिट मिलेंगे हमको यहाँ पे वन टू, एक डिजिट है तो एक जीरो एंड एक जीरो, इसके बाजू में फोर है, स्मॉल नंबर है तो ten will be the answer. Okay, तो चलिए अब इसका सॉल्यूशन बनाते हैं। लिखेंगे हम eighty seven plus fourteen is estimated to, तो ये एट्टी सेवन हो जाएगा क्या नाइन्टी प्लस, और फोर्टीन का एस्टिमेशन हुआ टेन, तो ninety plus ten hundred will be our answer students. Clear है कैसे हुआ? सिमिलरली सेकंड क्वेश्चन करेंगे। चलिए फिफ्टी सेवन को एंड फोर्टी सिक्स को चलिए राउंड ऑफ करेंगे तो हो जाएगा वन टेंस, टेंस के लिए हमको मिल जाएगा फाइव एंड सिक्स, राइट। एक डिजिट है उसके बाद तो एक जीरो एक जीरो, सेवन बिग नंबर तो sixty will be our answer. यहाँ पे वन टेंस तो फोर से हमको मिल जाएगा फोर एंड फाइव। ओके, अब मैं थोड़ा सा फास्ट इसलिए जा रहा हूँ स्टूडेंट्स क्योंकि अब आपको ये चीज समझ में आ गई है, राइट। एक डिजिट है उसके बाद तो एक जीरो एक जीरो, सिक्स जो है वो बिग नंबर है तो फिफ्टी will be our answer. तो यहाँ लिखेंगे हम fifty seven plus forty six is estimated, okay, estimated to, तो हम इसको एस्टिमेट कर रहे हैं किसमें, फिफ्टी सेवन हो जाएगा हमारा सिक्सटी प्लस फोर्टी सिक्स हो जाएगा फिफ्टी, सो फोर्टी सिक्स हो जाएगा फिफ्टी, तो sixty plus fifty one hundred will be our answer. Okay students, I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। अगर आपको हमारी वीडियो से कुछ भी सीखने मिला या नॉलेज मिला तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड वीडियो को लाइक जरूर करें। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।